इस रिट कब होगी बेटा देखो दो चीजे मैंने कहा अभी चार जुन के बाद ये हलचले शुरू होगी चार जुन तक आचार सहीता है अब हाँ चार जुन के बाद इसको लेकर मैंने आपको पहले भी कहा था कि बजट की गोशनाओं को लेकर जस्ट मेटिंग होगी इनकी तो बजट की गोशनाओं में इनोंने 17,000 भड़ती गोशना किये कही बच्चों ने मैंने जब बताया था कि ग्रेट फेस्ट ग्रेट सेकेंड़ी वेकेंसी आएंगे तो कि बच्चों ने का असरा इस साल नहीं आएंगी देखो हमारे आस पास बहुत सारे लोग हैं और मुझे मोटिवेट करने की जुरुत कहा है मुझे मोटिवेशन से फाइदा नहीं मिल रहा मैं ये चाहता हूँ आप अपने जिंदगी में पांस से साथ ऐसे लोगों की सुने जो आपको कहेंगी कि आप अच्छा कर सकते हो आप अपने आस पास चार से पांस लोगों अरे न सुन लोगे ना तुम्हारा पूरा दिन खराब चला जाएगा और एक दिन खराब जाने का मतलब एक दिन खराब नहीं होता है वो एक दिन पूरे महिने को प्रावित करता है और तुम्हारा एक महिना तुम्हारे पूरे वर्ष को बरबाद कर देता है और तुम्हारा एक व यार मैं सेंटर में लग जाओंगा और हर दिन भरतियां निकलती है किसीने किसी डिपार्टमेंट में रास्तान को पुरी भारत की किसीने किसी डिपार्टमेंट में हर दिन कोईने कोई भरतिया निकलती है येदि तुम पॉजिटिव हो तुम आशावादी हो तुम निकाल पढ़ोगी किसी भी अंदकार से और तुम उन लोगों की बातें सुन रहे हो मैं कोमेंट्स परता हूँ आप लोगों के यूटूब पे अधी सिंग सरकातो काम है वो तो हमेशा इसे बोलें आएगी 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 देखना मैं कहता हूँ 2025 से पहले कोई वेकेंसी नहीं आएगी पांच लोगों की ऐसे बातें शुन लोगे न अपने जिन्दगी को बरबाद कर बैठोगे इमानदारी से नियत से सही सिंटम बना के तुम चलोगे न कहीं ने कहीं सेट हो जाओगे और प्राइबेट जोब के लिए टाइम है आपके पास बिजनस करने के लिए टाइम है बिजनस का इदिया आपका माइंड ओरेंटेड है तो फिर यहां मत खुशिए फिर वहाँ अपनी पूरी इस टेमिना पूरी उड़जा वहाँ जोगिए और यदि यह आपका सपना है कि मुझे गवर्मेंट जोब में निकलना है तो फिर ऐसी लोगों की बातों पर ध्यान मत दो जो यह आपको ड़रा रहे हैं किसने किसी रूप में ऐसा हो जाएगा देखना आप तो